दोस्तों नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Gurujiofficial और आपके सामने मैं लेकर आया हूं आज पूछे गए प्रश्न। कौन-कौन से प्रश्न आज पूछे गए हैं, फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट के कुछ क्वेश्चन हम लेकर आए हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले पूछा गया जो प्रश्न था वो था मध्य प्रदेश के किसान कल्याण मंत्री। तो मध्य प्रदेश के जो किसान कल्याण मंत्री हैं वो श्री गौरीशंकर चतुर्भुज बिसेन। घाटीगांव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो घाटीगांव अभ्यारण्य जो है वो ग्वालियर में स्थित है। ग्वालियर का प्रसिद्ध किला पूछा था, तो ग्वालियर का जो प्रसिद्ध किला है वो है सूरज सिंह किला और मान मंदिर महल भी यहाँ पर है। दमोह में जगन्नाथ मंदिर कहाँ पर है? तो ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। इंदिरा गांधी के समय इमरजेंसी कब लागू की गई थी? तो इंदिरा गांधी जी का जो इमरजेंसी पीरियड था वो था 26 जून 1975 से twenty one first of March 1977। Kshipra नदी के किनारे बसा शहर कौन कौन से? तो क्षिप्रा नदी के किनारे जो शहर बसे हैं उज्जैन, रतलाम, धार, मंदसौर, ये शहर स्थित हैं। आगे बात करें तो भारत का पहला चिकित्सा विद्यालय पूछा था। इफ्को का फुल फॉर्म पूछा था, तो इफ्को का फुल फॉर्म है India farmers fertilisers cooperative limited. तो याद रखिए Indian farmers fertilisers cooperative limited पूरा नाम है इफ्को का। सबसे ज़्यादा प्रोटीन किसमें होता है? तो दालों में प्रोटीन सबसे ज़्यादा होता है। इसके साथ ही ऑप्शन के आधार पर इसका आंसर होगा, अगर ऑप्शन में कुछ और होता तो वहाँ पर फिर आंसर चेंज हो जाता, तो इसके हिसाब ऑप्शन के हिसाब से ये आंसर लगता। तिरस्कार का संधि विच्छेद पूछा था, सामाजिक का शुद्ध रूप पूछा गया था, साथ ही अम और आहा क्या है ये भी पूछा था। तो अम और आहा क्या है? अनुस्वार, अनुस्वार और विसर्ग हैं अम और आहा। जो देने योग्य हो, इस प्रकार का एक, आ, जो अनेक शब्दों के लिए एक शब्द होता है ना, तो जैसे जो देने योग्य हो उसे क्या कहते हैं, ऐसा पूछा था। समास से संबंधित एक प्रश्न, चंद्र धर्मेश क्या समास है, ये पूछा गया था। अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो 12 अगस्त को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस। याद रखिए इंटरनेशनल युवा डे है, ये इंटरनेशनल यूथ डे है। आगे हम बात करें तो सांसद आदर्श ग्राम योजना का क्या उद्देश्य है? दोस्तों मैंने आपको पहले ही एक वीडियो अपलोड किया था योजनाओं के बारे में, बहुत सारे प्रश्न योजनाओं से संबंधित बन रहे हैं। तो सांसद आदर्श ग्राम योजना का उद्देश्य ऑप्शन के आधार पर लगाना था आपको। ग्राम सभा कितनी बार आयोजित की जाती है? तो ये प्रश्न आपको लगाना था कि ग्राम सभा कितनी बार आयोजित की जाती है। जो मैंडेटरी है वो है एक साल में कम से कम दो बार उसको, अ, अ, ग्राम सभा की बैठक बुलानी होती है। आगे हम बात करें तो ग्राम, अ, जो क्वेश्चन था वो था 1956 में पहले मध्य प्रदेश, अ, नाइनटीन फिफ-, 1956 से पहले मध्य प्रदेश में किस जगह पंचायती राज लागू नहीं हुआ था? तो महाकौशल रीजन में पंचायती राज लागू नहीं हुआ था। दमोह जिला में जोगेश्वर मंदिर कहाँ है? तो ये बांदकपुर में है जोगेश्वर मंदिर। सुप्रीम कोर्ट के अभी जो करंट चीफ जस्टिस हैं उनका नाम पूछा था, तो करंट में अभी सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं वो हैं हमारे श्रीमान दीपक मिश्रा जी।
अगला था, रीवा में गुफा लेखन कहाँ पाया गया है? ये प्रश्न का आंसर आप बताएँगे, जो रीवा के निवासी हों वो बता सकते हैं। महामृत्युंजय मंदिर कहाँ है? ये रीवा में है। भारतीय गेहूँ मक्का रिसर्च सेंटर रिसर्च सेंटर के बारे में पूछा था, मक्का रिसर्च सेंटर तो जबलपुर के खमरिया में है ये रिसर्च सेंटर। ई नेम का पूरा फुल फॉर्म पूछा था, electronic national agriculture market. Kaushalya योजना से संबंधित प्रश्न था। साथ ही मध्य प्रदेश में आपातकाल कब लागू हुआ, ये भी एक प्रश्न था। तीस चार नाइनटीन सेवेंटी सेवन से पच्चीस छः सेवेंटी सेवन तक का ये आपातकाल था। देश का पहला सौर ग्राम तो कस्तूरबा ग्राम इंदौर, ये है जो देश का पहला सौर ग्राम है। रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष पूछे तो ये है अश्विनी लोहानी। तो याद रखिए, एक किसी बड़ी संस्था के अध्यक्ष जरूर पूछ रहे हैं, चाहे आपकी पहले देखा तो आपने एनआईए यानी नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के जो अध्यक्ष हैं उनको पूछ लिया, तो अब आगे सेबी के पूछ सकते हैं, इसरो के पूछ लें, आपके सीबीआई के पूछ लें, रॉ के पूछ लें, थल सेना प्रमुख पूछ लें, या नौसेना प्रमुख पूछ लें, या आपके वायुसेना प्रमुख पूछ लें, कुछ भी पूछ सकते हैं। तो इसलिए आपको करंट के जो भी आ, हमारे जो मुख्य मुख्य पद हैं उन सब के जो भी अध्यक्ष हैं, हेड हैं, उन सब के नाम याद रखिएगा। संयोग का विलोम पूछा था, दस पंद्रह और आगे फिर दस, इसमें पंद्रहवा जो है स्थान पे क्या आएगा, इस प्रकार का एक प्रश्न था। डॉक्यूमेंट में हेडर कहाँ पर स्थित होता है, तो पेज के टॉप पर होता है हेडर। माइक्रो कंप्यूटर के प्रसंस्करण की गति को सामान्य रूप में व्यक्त किया जाता है, तो माइक्रो कंप्यूटर की जो प्रसंस्करण यानी कि प्रोसेसिंग की जो स्पीड है उसको हम मेगा हर्ट्ज में व्यक्त करते हैं। अगला प्रश्न पूछा था एलसीडी का पूरा नाम, तो एलसीडी का पूरा नाम होता है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। अगला प्रश्न जो पूछा था, एक ये पूछा था एक ईमेल एड्रेस किस किस से कितने भागों से मिलकर बना होता है, तो एक ईमेल एड्रेस जो होता है वो तीन भागों से मिलकर बना होता है। एक में टू, टू में जो है आप अपना किसको भेजना है वो एड्रेस टाइप करते हैं, फिर आप जो है एक आपका रहता है सब्जेक्ट वाला, और उसमें आप सब्जेक्ट लिखते हैं और फिर नीचे आप जो भी लिखना चाहते हैं वो भी लिख सकते हैं और भेज दें। तीन भागों से मिलकर बना होता है। टेक्स्ट और फोल्डर नेम जैसी अंडरलाइन टेक्स्ट को क्या कहते हैं, मतलब फोल्डर एक आ, उसमें लिंक कर दिया जाता है तो अंडर लिंक हो सकता है ये लिंक्ड फोल्डर, तो हाइपर लिंक के थ्रू वो लिंक कर दिया जाता है। उस पर क्लिक करने से एक दूसरा पेज या फिर दूसरा दूसरी फाइल जो खुल जाती है तो वो हाइपर लिंक कहलाता है। सेव्ड डॉक्यूमेंट को क्या कहा जाता है, तो डॉक्यूमेंट जो सेव हो जाता है उसको हम क्या कहते हैं, फाइल कहते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम देखिए दोस्तों, आप एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर मत लगा दीजिए, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है। ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो सिस्टम सॉफ्टवेयर है। सिस्टम सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने के बाद ही आप एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को इस पर रन कर पाते हैं। अगला है word processing, spreadsheet, photo editing उदाहरण किसके हैं? तो ये सारे के सारे उदाहरण जो हैं वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के हैं। अगला था प्रकाश किरणों से संबंधित है तो ध्वनि किससे संबंधित है? तो प्रकाश जिस प्रकार किरणों से संबंधित है, यानी कि प्रकाश से निकलती हैं किरणें, तो ध्वनि से क्या निकलेंगी? तरंगें। अगला प्रश्न था एक मैं गणित का प्रश्न, एक क्रिकेट टीम में 11 खिलाड़ी हैं तो प्रत्येक ने एक दूसरे से हाथ मिलाया, तो बताइए कि कितनी बार हाथ मिलाया गया। तो याद रखिए दोस्तों, अगर आप किसी से हाथ मिलाते हैं और अगर आपके सामने 11, आप टोटल 11 लोग हैं और एक उनमें से आप हैं, तो अब बचे कितने? 10 लोग। और अगर आप 10 लोगों से हाथ मिलाएंगे तो आपने सिर्फ 10 लोगों से हाथ मिलाया है। तो इसको हम इस तरीके से करेंगे कि जो टोटल नंबर हैं खिलाड़ियों के तो वो है एन, एन मतलब 11, 11 में हम जो है गुणा कर देंगे एन माइनस वन का, यहाँ पर प्लस हो गया है गलती से, तो एन माइनस वन का गुणा करेंगे तो 11 गुणा हो जाएगा 10 डिवाइडेड बाई 2, तो ये हो जाएगा हमारा 55। ठीक है, याद रखिए यहाँ पर प्लस की जगह माइनस आएगा। लेदर कॉम्प्लेक्स कहाँ पर है? देवास में है। और यहाँ पर जो मेलघाट टाइगर रिजर्व के बारे में क्वेश्चन है, मेलघाट टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र में है। कोल बेड मीथेन के बारे में क्वेश्चन था तो सीहो शहडोल में है। सिलहरा गुफाएं कहाँ पर हैं? तो सीधी में है। भारत का क्षेत्रफल वर्ल्ड का कितना प्रतिशत है? तो 2.4% है वर्ल्ड के क्षेत्रफल का इंडिया का जो है क्षेत्रफल। राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो 29 अगस्त को मनाया जाता है। ध्यानचंद जी हॉकी के जादूगर, उनके जन्मदिन के अवसर पर मनाया जाता है राष्ट्रीय खेल दिवस। एक बैलगाड़ी 3 घंटे में 24 किलोमीटर तथा रेल 2 घंटे में 120 किलोमीटर चलती है, चाल का अनुपात बताइए। तो आप दोनों की जो है पर आवर की स्पीड निकाल लीजिए और दोनों का रेशियो निकाल लीजिए, टू रेशियो फिफ्टीन आ जाएगा। एक त्रिभुज व एक वर्ग का परिमाप बराबर है, त्रिभुज की भुजा में वर्ग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो इस प्रकार का क्वेश्चन था, सिंपल क्वेश्चन आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं। एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। आ, स्नेहा और उसकी माँ की आयु का वर्तमान अनुपात तीन अनुपात सात है, उनकी आयु का योग जो है वो 60 वर्ष है, तब इनकी आयु में अंतर बताइए। तो दोनों को जोड़ देंगे, तीन एक्स और सात एक्स, एक्स मान लेंगे, दोनों को जोड़ के हो जाएगा टेन एक्स, टेन एक्स की वैल्यू हमें दी सिक्सटी, एक्स की वैल्यू हो जाएगी छः, और इसको हम दोनों में पुट करेंगे तो यहाँ पर अठारह और बयालीस आ जाएगी, अंतर निकाल लीजिए चौबीस वर्ष आ जाएगा। शंकर की वर्तमान आयु ग्यारह वर्ष एवं उसकी माँ की आयु छत्तीस वर्ष है। कितने वर्ष पश्चात राम की माँ की आयु, तो यहाँ पर राम और शंकर में थोड़ा अंतर है, ये राम है ऑप्शन, राम या शंकर कुछ भी मान लीजिए आप, लेकिन ये जो पूरा का पूरा समीकरण है इसको किस तरीके से सॉल्व किया जाएगा। तो यहाँ पर कहा गया है कि माना, मान लिया हमने कि एक्स वर्ष पश्चात दोगुनी हो जाएगी, तो हम क्या मानेंगे, इलेवन प्लस एक्स, यानी कि दोनों, दोनों को एक्स वर्ष पश्चात मान रहे हैं तो छत्तीस प्लस एक्स भी करेंगे क्योंकि माँ की आयु है, और ग्यारह प्लस एक्स करेंगे क्योंकि ये राम की आयु है या शंकर की आयु, कुछ भी मान लीजिए। ग्यारह प्लस एक्स जो है उसमें टू का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्योंकि ये दुगनी हो रही है ना एक्स वर्ष पश्चात, इसलिए समीकरण बन गया। अब दोनों का आप गुणा कीजिए तो ग्यारह दूनी बाईस यहाँ पर आ गए और टू एक्स आ गए, बराबर करेंगे छत्तीस प्लस एक्स और टू एक्स माइनस एक्स बराबर छत्तीस माइनस ट्वेंटी टू, एक्स की वैल्यू हो जाएगी फोर्टीन, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। आगे बात करें, एक आव्यूह में चालीस पंक्ति एवं पचहत्तर स्तंभ हैं। यदि सभी पंक्तियों के आंकड़ों का योग का औसत एवं सभी स्तंभों के आंकड़ों का योग का औसत जो है क्रमशः ए बा बी हो तो ए अपॉन बी का रेशियो आपको बताना है। तो औसत का क्या होता है, सभी आंकड़ों का योग बटे आंकड़ों की संख्या होती है। तो चालीस पंक्ति और पचहत्तर स्तंभ हैं तो टोटल उनका निकाल लेंगे। चालीस पंक्ति का जो रेशियो आएगा और कॉलम का रेशियो आएगा, पूरा का पूरा दोनों का योग जो है हमने निकाल लिया। और यहाँ पर जो है ये दोनों के जो आंकड़े हैं वो रहेंगे बिल्कुल सेम। तो दोनों को दोनों के सेम रहने के बाद हम यहाँ पर डिवाइड करेंगे। डिवाइड करने के बाद ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन जैसे होता है या ऊपर नीचे हो जाता है तो four seventy five divided by forty आ जाएगा और आंसर हमारे यहाँ पर आ जाएगा फिफ्टीन रेशियो एट। ठीक है, अगला देखेंगे, एक त्रिभुज की भुजाएं क्रमशः 6.1 सेंटीमीटर, 8.7 सेंटीमीटर एवं 9.2 सेंटीमीटर है। यदि वर्ग का परिमाप इस त्रिभुज के परिमाप के बराबर है तो वर्ग का क्षेत्रफल बताइए। वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, ए स्क्वायर होता है, और त्रिभुज का परिमाप जो है पूरा जो है तीनों भुजाओं का योग होता है। तो हमें भुजाएं तीनों दी हैं 6.1 प्लस 8.7 प्लस 9.2, तो ये तो तीनों का जो योग आ जाएगा वो हो जाएगा 24 सेंटीमीटर। और जो है वर्ग का क्षेत्रफल जो होता है वो चारों भुजाओं का योग होता है, और एक भुजा को अगर ए माने तो चार भुजाओं का जो योग होगा वो हो जाएगा चार ए, यानी कि चार गुना। अब चार ए का मान हमें चौबीस ऐसे मिला कि जो त्रिभुज का परिमाप है वो बराबर है वर्ग के, तो दोनों बराबर हैं तो हम चार ए की जो वैल्यू हम मानेंगे वो मानेंगे चौबीस सेंटीमीटर, और ए की वैल्यू हमें ऐसे मिल जाएगी छः, और जो वर्ग का क्षेत्रफल होता है वो होता है ए स्क्वायर, हम छः का वर्ग कर देंगे तो छत्तीस वर्ग सेंटीमीटर हमारा उत्तर आ जाएगा। चलिए अब हम कुछ बात कर लेते हैं सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चनों की। हमें हिंदी के ही क्वेश्चन मिल पाए हैं सेकंड शिफ्ट के, तो हम देख लेते हैं। चंद्रकांता उपन्यास के लेखक कौन है? देवकीनंदन खत्री। अंबर पनघट को डुबो रही तारा घट उषा नगरी में कौन सा अलंकार है? तो रूपक अलंकार है। या मुरली मुरलीधर की उगरन धरी अधराना हारूगी, इस प्रकार इसमें कौन सा अलंकार है? तो यमक अलंकार है। बीभत्स का स्थायी भाव पूछा था तो घृणा या जुगुप्सा होता है। गाल बजाना, डींग हाँकना, गाल बजाना मुहावरे का होता है डींग हाँकना। उल्टे बांस बरेली यानी विपरीत कार्य करना। एक ही माँ के पुत्रों को क्या कहते हैं? सहोदर कहते हैं। करुण का विलोम पूछा था तो निष्ठुर। तथैव में संधि पूछी थी, तथैव में संधि विच्छेद होता है तथा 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 प्लस इब। निर्धन में कौन सा उपसर्ग? तो निर्धन में जो उपसर्ग है वो है निर। चंद्रमुख में समास पूछा था तो चंद्रमुख में जो समास है वो है कर्मधारय समास। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। Thank you very much for this support.